दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं भारत रत्न से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। भारत रत्न से क्वेश्चन जो पूछे जाएँगे हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, वो आज के इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये मेरा प्रॉमिस है, ठीक है। इसीलिए मैं आपसे अभी नहीं कह रहा हूं कि वीडियो को लाइक करें, वीडियो को तब लाइक करें जब आपको लास्ट में लगे पूरा वीडियो देखने के बाद, ठीक है, कि आपने एक्चुअल में सही वीडियो देखा है और एक्चुअल में आपको ये काम की चीज मिली है, ठीक है, तब वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ईमानदारी से, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन में कह रहा है भारत रत्न की शुरुआत कब की गई, यानी कब स्टार्ट किया गया था भारत रत्न। तो देखिए उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न स्टार्ट किया गया था सबसे पहले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है भारत रत्न सबसे पहले किसे दिया गया। तो भारत रत्न सबसे पहले किसे दिया गया था, तो याद रखेंगे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया। तीन लोग थे जिनको उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न दिया गया, ठीक है, जिसमें सबसे पहले कौन थे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन। दूसरे नंबर पे किसे दिया गया था, सी राजगोपालाचारी। और तीसरे कौन थे, सी वी रमन भी थे, ठीक, ठीक, सी वी रमन भी थे। एक ही दिन दिया गया, लेकिन नंबर जो सबसे पहले आया वो डॉक्टर राधाकृष्णन का आया। जिस समय इन्हें इनको दिया गया ये भारत के उपराष्ट्रपति थे। कौन थे, उपराष्ट्रपति थे, ठीक है, ये उस समय उपराष्ट्रपति थे। तो सबसे पहले उपराष्ट्रपति भी यही थे, ऐसे जिनको भारत रत्न मिला। इस चीज को भी हमें याद रखना है, यहां से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत रत्न कब दिया गया। ये भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट ही नहीं बल्कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो है भारत रत्न दिया गया उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। और सबसे पहले कौन थे ये, सबसे पहले पहले राष्ट्रपति थे हमारे, सबसे पहले राष्ट्रपति थे। अच्छा, कैसे राष्ट्रपति थे, अगर हमसे पूछे कि आप ये बताइए ऐसे राष्ट्रपति कौन से थे जिनको भारत रत्न दिया गया, जिनको भारत रत्न दिया गया, वो ऐसे राष्ट्रपति कौन थे, उनका नाम बताइए। तो किनका नाम बताएंगे, तो बताएंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और आपसे पूछे सबसे पहले राष्ट्रपति कौन थे, तब भी इन्हीं का नाम बताएंगे। तो इनको उन्नीस सौ बासठ में दिया गया था। इन चीजों को याद रखेंगे, लिख लेंगे। एक जो पॉइंट हम अलग से बता रहे हैं एडिशनल पॉइंट्स, उनको भी आप लोग नोट डाउन कर लें। और यकीन मानिए कि आपको आपके एग्जाम में यहां से अगर कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो छूटेगा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें कि जवाहरलाल नेहरू को भारत रत्न कब दिया गया, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू कौन थे, हमारे पहले पीएम थे, ठीक है? हमारे देश के यानी हमारे स्वतंत्र भारत के भी कह सकते हैं पहले पीएम थे, प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है? और ऐसे प्राइम मिनिस्टर थे जिनको भारत रत्न दिया गया। सबसे पहले जो प्राइम मिनिस्टर ऐसे थे जिन्हें भारत रत्न दिया गया, वो भी कौन थे? हमारे जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक। इनको कब दिया गया था? इनको दिया गया था 1955 में, ठीक है। इन्हें 1955 में क्या दिया गया था? भारत रत्न दिया गया था, ठीक है। तो वीडियो को अगर आपको अब लग गया हो कि हाँ आ, हमने एक्चुअल में अच्छे क्वेश्चन जो है पिक किए हैं, तो वीडियो को कंटिन्यू वॉच करते रहें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस को भारत रत्न कब दिया गया? तो सुभाष चंद्र बोस को भारत रत्न दिया गया भाई उन्नीस सौ बानवे में। कब दिया गया? उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस को तो जानते ही हैं, ठीक। अब यहाँ से जुड़ी एक चीज और घटना हम बता दें, ठीक है। इनका जन्म, इनका जन्म कब हुआ था? 23 जनवरी को हुआ था। 23 जनवरी को इनका जन्म हुआ था और 23 जनवरी को हम लोग क्या मनाते हैं? पराक्रम दिवस मनाते हैं, ठीक है। इस चीज को भी याद रखेंगे, पराक्रम दिवस के रूप में अब मनाने लगे हैं, ठीक है। तो इन्हीं का जन्म दिवस, दिवस मनाते हैं, ठीक। अच्छा, इनको उन्नीस सौ बानवे में दिया गया, लेकिन बाद में वापस भी ले लिया गया। ये एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनसे वापस भी ले लिया गया। क्यों? क्योंकि इनकी मृत्यु प्रमाणित नहीं थी, ठीक है, इसलिए इनसे वापस भी ले लिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इंदिरा गांधी को भारत रत्न कब दिया गया? तो इंदिरा गांधी को जो भारत रत्न दिया गया वो 1972 में दिया गया, ठीक है। इंदिरा गांधी को भारत रत्न उन्नीस सौ बहत्तर में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत की पहली महिला जिसे भारत रत्न दिया गया वो कौन थी? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे लिए, ठीक है। वो कौन थी? वो थी हमारी इंदिरा गांधी, ठीक है। और पहली महिला पीएम भी थी, पहली महिला पीएम भी थी, ठीक है। यही दूसरी महिला अगर पूछे, दूसरी महिला कौन थी? तो दूसरी महिला थी हमारी मदर टेरेसा, ठीक है। कौन? दूसरी महिला ऐसी जिनको क्या मिला? भारत रत्न मिला, तो मदर टेरेसा थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत रत्न कब बंद कर दिया गया? एक बार ऐसा हुआ कि भारत रत्न बंद भी किया गया था, ठीक है। तो वो समय आया था 1977 में। 1977 में भारत रत्न को बंद कर दिया गया, जनता पार्टी की सरकार ने बंद किया था, जनता पार्टी की सरकार ने बंद कर दिया था, ठीक। लेकिन 1980 में फिर से इसे वापस स्टार्ट किया गया, 1980 में फिर से स्टार्ट कर दिया गया, ठीक है।
ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, भारत रत्न को पुनः कब प्रारंभ किया गया? किस सन में प्रारंभ किया गया? तो 1980 में दोबारा स्टार्ट कर दिया गया जब कांग्रेस की गवर्नमेंट आई थी, ठीक है? कांग्रेस आई और इसने क्या कर दिया? स्टार्ट कर दिया था, ठीक है? और सबसे पहले स्टार्ट होने के बाद किसे दिया गया? अगर ऐसे पूछें तो मदर टेरेसा को दिया गया। किसे? मदर टेरेसा को, ठीक है? मदर टेरेसा, इनको तो जानते ही हैं मदर टेरेसा को, ठीक है? तो मदर टेरेसा को दिया गया पुनः प्रारंभ होने के बाद में, ठीक है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहे हैं मरणोपरांत सबसे पहले भारत रत्न किसे दिया गया? तो मरणोपरांत जो भारत रत्न था सबसे पहले हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी को दिया गया। किसे? लाल बहादुर शास्त्री जी को दिया गया, ठीक है? कब? ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री को मरणोपरांत सबसे पहले दिया गया था, ठीक है? इनकी मृत्यु कब हुई थी? अच्छा, ये कभी-कभी इनकी मृत्यु पूछ लेता है तो 1966 में इनकी मृत्यु हुई थी। 1966 में इनकी मृत्यु हुई थी ताशकंद में, ठीक है? ताशकंद में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मदर टेरेसा को भारत रत्न कब दिया गया? अभी हमने बताया था आपको भारत रत्न मदर टेरेसा को दिया गया था 1980 में। भारत की दूसरी ऐसी महिला थी, या फिर हम कह सकते हैं दूसरी ऐसी महिला थी जिनको भारत रत्न दिया गया था, ठीक है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिससे भारत रत्न और नोबेल पुरस्कार दोनों प्राप्त हुए? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए मदर टेरेसा ऐसी हैं और अमर्त्य सेन ऐसी हैं। इन दोनों लोगों को ही, ठीक, क्या मिला है? भारत रत्न के साथ साथ नोबेल प्राइज भी मिला, ठीक है, नोबेल भी मिला है, ठीक है, इन दोनों लोगों को ही मिला। तो हमारा जो ऑप्शन होगा वो सी बिल्कुल सही हो जाएगा, मतलब दोनों ही ये लोग ऐसे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में भारत रत्न जैसे अवार्ड की चर्चा की गई है? ठीक है, तो हमारे यानी भारत के संविधान के अनुच्छेद 18 में इसकी चर्चा की गई और ये बताया गया कि जो भारत रत्न है वो क्या है? एक अवार्ड है, यानी पुरस, पुरस्कार है, ठीक है, पुरस्कार है, ना कि कोई उपाधि। ये उपाधि नहीं है, ठीक है, बताया गया, ठीक, यानी उपाधियों का अंत बताया गया हमारे अनुच्छेद 18 में, ठीक। उपाधियाँ केवल दो ही क्षेत्रों में दी जाएँगी, किसमें किसमें दी जाएँगी? एक तो दी जाएगी सेना में, एक तो कहाँ दी जाएगी? सेना में, दूसरी कहाँ दी जाएगी? शिक्षा में। इसके अलावा और किसी भी क्षेत्र में उपाधि नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो ये 18 में बात की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला विदेशी कौन था जिसे भारत रत्न दिया गया? ये भी हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पूछा भी गया है।
ठीक है, कि पहला विदेशी कौन था जिसे भारत रत्न दिया गया था। ठीक, तो याद रखेंगे खान अब्दुल गफ्फार खान जो थे इनको सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इन्हीं को क्या दिया गया था? इन्हीं को सबसे पहले भारत रत्न दिया गया था। ठीक है, और ये पहले विदेशी थे जिनको भारत रत्न दिया गया था। ठीक है, दूसरे विदेशी पूछे तो कौन थे? नेल्सन मंडेला थे। ठीक है, नेल्सन मंडेला जो थे दूसरे व्यक्ति थे जिनको भारत रत्न दिया गया था। ठीक है, ये सेकेंड व्यक्ति थे विदेशी। ठीक है, और ये कहाँ के थे? गफ्फार खान की बात करें तो ये पाकिस्तान के थे। ठीक है, ये कहाँ के थे? पाकिस्तान के थे। ठीक है, और ये नेल्सन मंडेला कहाँ के थे? ये साउथ अफ्रीका के थे। ठीक है, साउथ अफ्रीका के थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भैया है हमारा भारत रत्न। ठीक है, सर्वोच्च कौन सा है? भारत रत्न है। इतनी बात समझ गए। ठीक, ठीक है, दूसरा कौन सा है? दूसरा है पद्म विभूषण। दूसरा कौन सा है? पद्म विभूषण। तीसरा कौन सा है? पद्म भूषण। ठीक है, और चौथा कौन सा है? पद्म श्री। ये चौथे नंबर पे आता है। ठीक है, इनकी वरीयता लगाने के लिए कभी आ जाए तो इस तरीके से हम लोग इसकी वरीयता को लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अब तक कितने राष्ट्रपतियों को भारत रत्न दिया जा चुका है? अब राष्ट्रपतियों की बात यहाँ भारत के राष्ट्रपति की हुई है, ठीक है, किसी विदेश के बाहर राष्ट्रपति की नहीं हुई है। ठीक है, तो भारत के ऐसे कितने राष्ट्रपति हैं जिनको दिया जा चुका है? ठीक है, तो कुल मिलाकर छह ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनको अब तक जो भारत रत्न दिया गया है। ठीक है, इनमें कौन कौन से आते हैं? सबसे पहले है डॉक्टर राधाकृष्णन, दूसरे प्रणब मुखर्जी जो कि हमारे 2012 में इनको दिया गया, बीबी गिरी भी रह चुके हैं, जाकिर हुसैन, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इतने जो राष्ट्रपति हैं उनको भारत रत्न दिया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक भारत के कितने प्रधानमंत्रियों को, ठीक है, भारत रत्न दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब तक आया तो नहीं होगा क्वेश्चन इस टाइप का, लेकिन हाँ अब पॉसिबिलिटी भी हो सकती क्योंकि आ भी सकता है, ठीक, इसलिए मैं इसको इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। ठीक है, अब तक हमारे सात ऐसे प्रधानमंत्री हो चुके हैं जिनको कि मिल चुका है। कौन कौन हो चुके हैं? जवाहरलाल नेहरू हुए हैं, इनको 1955 में दिया गया। लाल बहादुर शास्त्री जिनको 1966 में दिया गया। इंदिरा गांधी जिनको 1972 में दिया गया था, ठीक है। राजीव गांधी जिनको उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया। मोरारजी देसाई इनको भी उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया। गुलजारी लाल नंदा इनको उन्नीस सौ सत्तानवे में दिया गया और हमारे अटल बिहारी वाजपेयी इनको 2015 में दिया गया।
तो कुल सात ऐसे प्रधानमंत्री हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत के कितने खिलाड़ी हैं जिनको भारत रत्न दिया गया? एकमात्र खिलाड़ी क्रिकेट से जुड़े हुए हैं सचिन तेंदुलकर, ठीक है, सचिन तेंदुलकर, ठीक, इनको क्या दिया गया? भारत रत्न दिया गया, एकमात्र ऐसे खिलाड़ी, ठीक है, और ये क्रिकेट से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कितने लोगों को मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया है? तक मरणोपरांत कितने लोगों को भारत रत्न दिया जा चुका है? तो याद रखेंगे पंद्रह ऐसे लोग हैं जिनको मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया। कौन कौन से हैं उनको भी हम देख लेते हैं। वो ये हैं, सबसे पहले जो मरणोपरांत दिया गया था वो किसे दिया गया था? लाल बहादुर शास्त्री को दिया गया है। दूसरे कामराज के कामराज थे, आचार्य विनोबा भावे थे, एम जी रामचंद्रन थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिनको 1990 में दिया गया, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। भीमराव अंबेडकर, राजीव गांधी को उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया, सरदार वल्लभ भाई पटेल को देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया, मौलाना अबुल कलाम आजाद ये हमारे प्रथम शिक्षा मंत्री थे, ठीक है, इनको दिया गया है उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। अरुणा आसफ अली, ठीक है, अरुणा आसफ अली इनको दिया गया उन्नीस सौ सत्तानवे में, ठीक है। और जय संग जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण जो हैं इनको दिया गया उन्नीस सौ अट्ठानवे में। गोपी नाथ बारडोली इनको उन्नीस सौ निन्यानवे में दिया गया, ठीक है। मदन मोहन मालवीय जो थे इनको 2014 में मरणोपरांत दिया गया। भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख इनको 2019 में मरणोपरांत दिया गया। और अभी हाल ही में 2024 में, यहाँ 23 लिखा है, 24 में लिखी है, घोषणा 24 में हुई है, ठीक है, जनवरी में, ठीक है। तो 2024 में कर्पूरी ठाकुर को दिया गया, ये बिहार के रहने वाले हैं, ठीक है। कभी पूछ ले आपसे कहीं कहाँ के रहने वाले हैं तो बिहार के रहने वाले हैं, ठीक है, ये बिहार के रहने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है 2024 तक कितने लोगों को भारत रत्न मिल चुका, ठीक है। तो 2024 तक अगर पूछे, ठीक है, जनवरी 2024 तक, ठीक है, कितने लोगों को मिला? उनचास लोगों को मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 2024 तक कितनी महिलाओं को भारत रत्न मिल चुका है? तो 2024 तक जो हमारी पाँच महिलाएँ हैं इनको भारत रत्न दिया जा चुका है। कौन कौन थी? देखिए जैसे कि हम पीछे चर्चा कर चुके थे कि इंदिरा गांधी सबसे पहली महिला थी, दूसरी कौन थी? मदर टेरेसा थी। एस मदुरै एस सब्बू लक्ष्मी उन्नीस सौ अट्ठानवे में मिला, ये कलाकार थी एक, ठीक है, फ़िल्म जगत से जुड़ी हुई, ठीक, और एक पहली ऐसी कलाकार थी जिनको कि भारत रत्न दिया गया। फिर लता मंगेशकर जी थी, ठीक है, इनको तो कोई ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जो नहीं जानता होगा, 2001 में दिया गया। और अरुणा आसफ अली को भी ये पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो ये पाँच महिलाएँ हैं जिनको कि भारत रत्न अब तक दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत का ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिसे भारत रत्न देकर वापस ले लिया गया? ठीक है, ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिससे भारत रत्न दिया गया और उसके बाद में वापस ले लिया गया? ठीक, तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो सुभाष चंद्र बोस जी जो हैं, इनको भारत रत्न देकर और वापस ले लिया गया, जैसे कि हमने पीछे भी बताया था आपको, उन्नीस सौ बानवे में ऐसा किया गया इनके साथ। ठीक है, कारण भी बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसको कि भारत रत्न दिया गया? ठीक है, ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसको भारत रत्न दिया गया? ठीक है, तो हम लोग, हमने बता भी दिया है पीछे, तो सचिन तेंदुलकर जी जो हैं वो क्रिकेट से जुड़े हैं, इनको क्या है, भारत रत्न दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले किस कलाकार को भारत रत्न दिया गया था? ठीक है, तो सबसे पहले जो भारत रत्न दिया गया था वो दिया गया था एम एस लक्ष्मी, मदुरै एस सब्बू लक्ष्मी, जो कि पीछे अभी हमने क्वेश्चन में बताया था। देखिए उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, ये भी इनको भी मिला है, लता मंगेशकर को भी मिला है, ठीक है, सचिन देव बर्मन को नहीं मिला है। इनमें जितने भी लोग हैं सभी को मिला है, लेकिन सबसे पहले कलाकार कौन से थे? ये एम एस लक्ष्मी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 2024 में किस उपराष्ट्रपति को पद्म विभूषण दिया गया? ठीक है, तो पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया भैया कौन, किसे? वेंकैया नायडू को। ये पूर्व उपराष्ट्रपति हैं, ठीक है, पूर्व उपराष्ट्रपति हैं। बात समझ आई कि नहीं आई? ठीक है, पूर्व उपराष्ट्रपति हैं। तो दोस्तों अब तक तो आपको ये समझ आ गया होगा कि हाँ जो क्वेश्चन हमने लिए हैं वो अच्छे हैं, तो इसलिए अब जो वीडियो है हमारा लाइक कर दें, ठीक है, क्योंकि अब तो आपको समझ आ गया होगा, और शेयर कर दें, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी अब सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। बाकी इनमें से किसी को नहीं, जगदीप धनखड़ वर्तमान में हैं, हामिद अंसारी रह चुके हैं, इनको इस बार नहीं मिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 2024 में अभिनेत्री वैजयंती माला को कौन सा अवार्ड दिया गया? तो वैजयंती माला को देखिए कौन सा अवार्ड दिया गया है, इनको भी पद्म विभूषण दिया गया, इनको भी पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है, ठीक है, पद्म विभूषण अवार्ड इनको भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए कितनी हस्तियों को पद्म विभूषण दिया गया? तो पाँच हस्तियों को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है, ठीक है, पाँच हस्तियों मतलब पाँच लोगों को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर ऑप्शन जो है वो पद्म भूषण के दिए हुए हैं, ठीक है, तो आप लोग इसको सही कर लें, एक जगह पाँच लिख लें, ठीक है। पद्म विभूषण जो है वो कितने, पाँच लोगों को दिया गया, यहाँ पर डिटेल दी हुई है। पद्म भूषण सत्रह लोगों को दिया गया और पद्मश्री कितने लोगों को दिया गया है?
110 लोगों को। तो इस तरीके से इनको हम जोड़ेंगे तो 132 लोग हो जाएँगे और एक भारत रत्न दिया गया है, ठीक है। तो कुल मिलाकर 133 अवार्ड दिए जाएँगे, जिनमें 132 ऐसे हैं जो पद्म श्री पद्मश्री है, पद्म भूषण है, पद्म विभूषण है, ठीक है। और इनमें 30 महिलाओं को इस बार पद्म श्री दिया गया है, ठीक है। इनमें 30 इन सभी पुरस्कारों में 30 महिलाएँ भी शामिल हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किसे पद्म भूषण दिया गया? इनमें से देखिए पद्म भूषण अभी दिया गया है, इनमें से सभी को पद्म भूषण दिया गया, ठीक है। फातिमा बीबी ये कौन है? जज हैं। ये हमारे सुप्रीम कोर्ट जो है, सुप्रीम कोर्ट जो है हमारा, उसकी फर्स्ट महिला जज है, पहली महिला जज हैं फातिमा बीबी, ठीक है। रह चुकी हैं, मरणोपरांत दिया गया, ये भी यहाँ याद रखना है, मरणोपरांत, ठीक है, मरणोपरांत। राम नाईक जी ये हमारे एक राजनीतिज्ञ हैं, ये हमारे यूपी के पहले पूर्व में क्या नाम राज्यपाल भी रह चुके हैं। मिथुन चक्रवर्ती को जानते हैं, ये बॉलीवुड अभिनेता हैं। और सीताराम जिंदल ये जो हैं, ये एक उद्योगपति हैं। क्वेश्चन पूछा जाता क्योंकि इस बार पूछा गया था क्वेश्चन ईएमआरएस में कौन से उद्योगपति हैं जिनको दिया गया, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर जो है ए होगा और ये उद्योगपति हैं, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। इन लोगों को पद्म विभूषण, पद्म भूषण दिए गए हैं, ठीक है। ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट ही लोग लिखे हैं, ठीक है। ये देखो अश्विन बालचंद्र मेहता जो हैं वो कौन है? वो एक डॉक्टर हैं, कार्डियोलॉजिस्ट, ठीक है। सत्यव्रत मुखर्जी, ठीक। प्यारेलाल ये है एक संगीतकार, मुंशी प्यारेलाल, ठीक है। और उषा उत्पल विजयकांत, ठीक है, एक ही ये है फ़िल्म जगत से जुड़े हुए हैं ये, ठीक। और ये एक सांसद है राजगोपाल, ठीक है। तो इन सभी को इस बार दिया, सॉरी, इस पद्म भूषण दिया गया, ये सभी इसी में शामिल हैं सर, ये सभी, इन सभी को ही क्या दिया गया, पद्म भूषण दिया गया। इसका ए बताया, ए नहीं है, ई है, ये सभी ही पद्म भूषण में, उसके साथ ये भी लोग शामिल हैं, ठीक है। पद्म भूषण सत्रह लोगों को दिया गया, पीछे हमने डिस्कस किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट है 2024 में फॉक्सकॉन कंपनी के चेयरमैन यंग लिउ को पद्म भूषण सम्मान दिया गया, वह किस देश से हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये फॉरेनर है, विदेशी हैं, ठीक है। तो ये चीन से तो नहीं होंगे, ठीक है, जापान के भी नहीं है, थाईलैंड के भी नहीं है, ये है ताइवान के, ठीक है। और इस वजह से चीन हो जाए, हो सकता है नाराज, ठीक है, चीन को लग सकता है बुरा, ठीक। ये ताइवान के एक बिजनेसमैन है, ठीक है, और ये फॉक्सकॉन कंपनी के जो है चेयरमैन है, ठीक है। ये थे हम हमारे भारत रत्न से जुड़े, भारत रत्न से जुड़े, ठीक है, रत्न से रिलेटेड, रिलेटेड।
Most important questions, most important questions, ठीक। तो आपको अगर वीडियो अब अच्छा लगा, आपके काम की चीज हमने यहाँ पर डिस्कस की, तो अब वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक, शेयर कर दीजिए, और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लस लोगों से सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए भी, क्योंकि यहीं से हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देते रहेंगे।